हम लोग black book of English vocabulary जो बुक है उससे इडियम फ्रेजेस देख रहे हैं। 2000 तक हम लोगों के इडियम फ्रेजेस कंप्लीट हो गए हैं। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो चेकआउट कर लीजिए, चैनल में मिल जाएगा और साथ ही playlist बनी हुई है। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आते हैं इसको लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए ताकि जो वीडियो की रीच है वो थोड़ी बढ़ सके और जो वीडियोज़ हैं इनको तुरंत नोटिफाई के लिए जब वीडियोज़ पढ़ते हैं उसके लिए सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आज हम लोग पहला वर्ड देखते हैं 2001 से। पहला वर्ड है be worlds apart. Be worlds apart, अब इसको हम लोग सिंपल तरीके से समझते हैं। वर्ड्स, वर्ड्स मतलब होता है जो वर्ड होता है, संसार होता है, और अपार्ट मतलब होता है अलग होना। तो बी वर्ड्स अपार्ट मतलब होता है कि बी डिफरेंट, बिल्कुल मतलब डिफरेंट होना, सबसे एकदम अलग होना, बहुत अलग होना, उसको बोलते हैं बी वर्ड्स अपार्ट। मतलब ऐसे बोल देते हैं कि ड्रेसिंग की है, सब लोग एक तरीके की यूनिफॉर्म पहन के आए और किसी दूसरे ने दूसरी एकदम सबसे अलग सी पहन ली, तो बोलेंगे ये तो बी वर्ड्स अपार्ट है। जैसे कोई कोई की बातें जो जैसे होती हैं वो कहते हैं इनकी बातें एकदम बी वर्ड्स अपार्ट हैं। नेक्स्ट वर्ड हम लोगों का है बियर डाउन। बियर डाउन मतलब होता है to move quickly towards someone in a determined and threatening way. मतलब, मतलब होता है कि गुस्से से किसी की ओर तेज़ी से बढ़ना, मतलब कि जैसे लड़ाई हो रही है तो एकदम समझ लो कोई गुस्से से तेज़ी से बढ़ रहा है मारने के लिए, एकदम थ्रेटनिंग करने के लिए, उसको बोलते हैं बियर डाउन। जैसे लड़ाई में बियर डाउन करते हैं बहुत सारे लोग, तेज़ी से बढ़ते हैं एकदम मारने के लिए, उसको बोलते हैं बियर डाउन करना। ओके, नेक्स्ट वर्ड है हम लोगों का bear in mind. Bear in mind मतलब होता है रिमेंबर, मतलब जैसे माइंड में कोई बात रखना, इससे हम लोग इसको समझ सकते हैं। मतलब हम लोग थोड़ा-थोड़ा, अ, निमोनिक का भी देखते हैं। तो मतलब माइंड, बियर इन माइंड मतलब अपने माइंड में रखना, तो मतलब माइंड में क्या रखना, मतलब रिमेंबर करना। तो, उम, कोई चीज़ ध्यान से करना, रिमेंबर करना, तो उसको बोलते हैं बियर इन माइंड। मतलब जो भी काम है वो बियर इन माइंड एक बार कर लो, रिमेंबर कर लो। नेक्स्ट वर्ड है हम लोगों का bear the brunt of. Bear the brunt of मतलब होता है बियर द मैक्सिमम फ्यूरी, मतलब कि, अ, जो सबसे ज़्यादा तकलीफ झेलता है उसको बोलते हैं बियर द ब्रंट ऑफ। और ये जो क्वेश्चन है ना, ये बहुत बहुत बार आ चुका है, ये जो, अ, है बियर द ब्रंट ऑफ। तो बियर द ब्रंट ऑफ मतलब होता है सबसे ज़्यादा तकलीफ झेलने वाला। जैसे कि जो गवर्नमेंट कुछ करती है, कहीं, अ, बन-, बांध बनवाया या फिर कोई बड़े-बड़े स्ट्रक्चर बनवाए, तो वहाँ के जितने लोग को हटना पड़ता है तो झेलना किसको पड़ता है, वहाँ के लोगों को बियर द ब्रंट ऑफ करना पड़ता है। कुछ भी कोई डिसीजन लेता है तो उसका बियर द ब्रंट ऑफ जो होता है वो कॉमन पर्सन पे आता है, ठीक है। तो बियर द ब्रंट ऑफ मतलब होता है जो सबसे ज़्यादा तकलीफ झेलता है उसे बोलते हैं bear the brunt of. Next word है हम लोगों का।
Bear the palm. Bear the palm मतलब होता है टू विन, मतलब कि जीतना। तो जो जब किसी चीज़ में सक्सेसफुल हो जाते हैं, जीतना होता है, कोई गेम में जो होता है जीत जाना होता है, तो उसको बोलते हैं बियर द पाम। लोग बोल सकते हैं कि तुमको इस गेम में बिल्कुल बियर द पाम करना है, मतलब विन ही करना है। नेक्स्ट वर्ड है हम लोगों का, नेक्स्ट वर्ड है bear up with. Bear up with मतलब होता है इंड्योर, मतलब कि सहना, बर्दाश्त करना। जैसे कि अगर कोई शेयर कंपनी है उसमें पैसे लगाए हैं, अगर उसके प्रॉफिट हो रहा है तो ठीक, लेकिन अगर लॉस में जा रही है तो उस कंपनी के साथ जितने भी जिन लोगों ने लगाया होता है तो वो क्या करते हैं, वो भी साथ ही में इंड्योर करते हैं। और अगर फैमिली की सिचुएशन अच्छी नहीं चल रही है तो क्या होता है, तो जो वहाँ के बच्चे होते हैं, चिल्ड्रन होते हैं, उनको भी उनको भी बियर अप विद करना होता है। बियर अप विद मतलब होता है इंड्योर करना, कुछ भी चीज़ सहना जो होता है वो होता है बियर अप विद। बार बार बोलने से क्या होता है, माइंड में थोड़ा बाद में मतलब मेमोरी में जाता है, इसलिए। तो नेक्स्ट वर्ड हम लोगों का है बियर अप विद के बाद नेक्स्ट वर्ड है बियर विद। बियर विद मतलब होता है हैव पेशेंस विद, मतलब कि धैर्य रखना। मतलब कोई भी चीज़ जैसे समझ लो अगर गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हो और ये तुरंत मतलब कि एकदम से सोच लिया कि हम एक को प्रिपरेशन नहीं करेंगे और बस थोड़ा ही एक दो महीने का टाइम देंगे और तुरंत हम लोगों की जॉब लग जाएगी, तो मतलब बियर विद करना पड़ता है, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ता है कभी कभी स्टूडेंट को। और बहुत सारी चीज़ों में ऐसा होता है जब बियर विद मतलब धैर्य रखना चाहिए, तो उसको हम लोग बोलते हैं बियर विद। नेक्स्ट सेंटेंस हम लोगों का है beat around the bush. Beat around the bush होता है अवॉइडिंग द मेन टॉपिक, मतलब कि घुमा फिरा कर बातें करना। जैसे किसी के यहाँ किसी से अब पैसे उधार किसी ने ले लिए, अब उसके पास पैसे लेने गए तो वो और पैसे मांगो तो वो क्या करेगा, वो बीट अराउंड द बुश करेगा। ऐसे ही कोई गवर्नमेंट समझ लो बहुत जगह ऐसा है कि जाओ काम करवाने जाओ, वो काम नहीं करेंगे, बीट अराउंड द बुश करेंगे। कोई कोई बातें बताएगा नहीं अपनी और क्या करेगा, बीट अराउंड द बुश करेगा। उसको क्या करना है, उसको जॉब करनी है, वो किस चीज़ की प्रिपरेशन कर रहा है या फिर कैसा क्या चल रहा है वो बताएगा नहीं, वो क्या करेगा, बीट अराउंड द बुश। तो जो भी घुमा फिरा के बातें करता है उसको बोलते हैं बीट अराउंड द बुश। जैसे कि किसी से बोलना है तो बोलो भाई बीट अराउंड द बुश मत करो, क्लियरली बोलो, तो उसको बोलते हैं बीट अराउंड द बुश, मतलब घुमा फिरा कर बातें करना। नेक्स्ट सेंटेंस हम लोगों का है beat one's brain out. Beat one's brain out मतलब होता है to put forth one's maximum effort, मतलब कि एकदम भरकस प्रयास करना। जैसे अपने ब्रेन, जितना भी तुम्हारा ब्रेन लग सकता है उसको आउट करो, मतलब पूरा पूरा उसको यूज करो, तो उसको बोलते हैं बीट वंस ब्रेन आउट, मतलब पूरा प्रयास कर लेना। जैसे कि जॉब के लिए या फिर अगर कोई गेम हो रहा है तो उसके लिए पूरा बीट वंस ब्रेन आउट, पूरी पूरे प्रयास से काम करना, उसको बोलते हैं, हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको, बोलते हैं beat one's brain out. Okay.
नेक्स्ट सेंटेंस हम लोगों का है bed of roses. Bed of roses ये तो मैक्सिमम लोगों को पता होता है, लेकिन फिर भी बेड ऑफ रोजेस मतलब होता है अ प्लीजेंट सिचुएशन, मतलब कि सुखद स्थिति, जब सब कुछ बहुत अच्छा होता है लाइफ में, हर चीज़ अच्छी हो रही होती है, उसको बोलते हैं बेड ऑफ रोजेस। अब इसको इस तरीके से हम लोग समझ सकते हैं, समझ लो एक बेड है उसमें रोजेस रोजेस मतलब बहुत ही एकदम अच्छा सा है बेड, अच्छी सी इसमें फ्रेगरेंस आ रही है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, बहुत अच्छा है, तो उसको बोलेंगे बेड ऑफ रोजेस। तो बेड ऑफ रोजेस मतलब होता है प्लीजेंट सिचुएशन जो होती है। नेक्स्ट हम लोगों का सेंटेंस है nipped in the bud. Nipped in the bud होता है to stop something before it has an opportunity to develop, मतलब कि शुरुआती समय में ही कुचल देना। जैसे कि कोई काम है तो आप लोगों ने मतलब देखा होगा मूवी में कि कोई थोड़ा थोड़ा वो करने लगेगा, बातें करने लगेगा, थोड़ा कुछ अच्छा अगेंस्ट करने लगेगा, तो बोलेंगे कि इसको अगर कोई मुसीबत होने वाली है उससे पहले इसको ख़त्म कर देना। मतलब अब इसको जैसे समझो, जैसे एक बड है, एक छोटी सी बड है, कली है, उसको फूल बनने से पहले ही उसको ख़त्म कर देना। कोई कोई चीज़ प्रॉब्लम की है तो उसको स्टार्टिंग में ही ख़त्म कर देना ताकि बाद में प्रॉब्लम नहीं है, उसको बोलते हैं निप्ड द बड। तो निप्ड द बड मतलब होता है शुरुआती समय में ही कुचल देना, निप्ड द बड, बड को निप्ड कर देना। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस हम लोगों का है बिगर डिस्क्रिप्शन। बिगर डिस्क्रिप्शन मतलब होता है कैन नॉट बी डिस्क्राइब्ड, मतलब जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता। जैसे कि कोई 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 चीज़ होती है जिसको बारे में मतलब एकदम वर्णन नहीं किया जा सकता, कोई कोई ऐसी फीलिंग्स होती हैं, कुछ कोई बात होती है जिसमें बस एकदम जैसे इमोशंस आ जाते हैं, कोई एकदम बहुत हैप्पी हुआ, जॉब लग गई, या फिर कुछ ऐसा हुआ कि बहुत हैप्पी हुआ, तो मतलब उसके बारे में एकदम एक्सप्रेशन नहीं कर सकते हैं, तो उसको बोलते हैं बिगर डिस्क्रिप्शन। मतलब जिसका डिस्क्रिप्शन जो है वो बेगर है, मतलब उसको डिस्क्रिप्शन डिस्क्राइब नहीं किया जा सकता, उसको हम लोग बोलेंगे बिगर डिस्क्रिप्शन। नेक्स्ट वर्ड है हम लोगों का बिहाइंड वंस बैक, मतलब कि इन वंस अब्सेंस, मतलब पीठ पीछे। अब ये तो बहुत ही इजी है, बिहाइंड मतलब पीछे, वंस बैक मतलब किसी के पीठ के पीछे। तो बहुत सारे लोग होते हैं जो बिहाइंड वंस बैक क्या करते हैं, चुगलियाँ करते हैं। ओके, नेक्स्ट वर्ड है, नेक्स्ट वर्ड है behind the scene. Behind the scene तो मोस्टली सबको पता होता है, मतलब अननोन टू एवरीवन, ऐसी चीज़ जो गुप्त रूप से होती है, जो ज़्यादातर लोगों को पता नहीं होता है कि पीछे क्या चल रहा है, जो मेन फोकस में दिखाया जाता है उसके पीछे जो होता है बिहाइंड द सीन उसको बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है bell the cat. Bell the cat मतलब होता है डू द इम्पॉसिबल टास्क, मतलब असंभव कार्य करना। मतलब एक जो चूहे वो वाली स्टोरी सुनी है ना, जिसमें चूहे होते हैं, उनको कैट को बेल करनी बांधनी होती है, तो मतलब ये कैसा है, चूहे के लिए एकदम इम्पॉसिबल टास्क है, क्योंकि जो कैट है वो तो उसको काट लेगी, खा जाएगी, काट क्या लेगी, खाई जाएगी। हाँ, तो बेल द कैट जो होता है इसका मतलब होता है do the impossible task, impossible task करना होता है बेल द कैट, मतलब कैट को जो है वो बेल बांधना। नेक्स्ट है Bend over backward. Bend over backwards मतलब होता है made every effort to achieve something, मतलब स्पेशली टू बी फेयर और हेल्पफुल, मतलब कोई चीज़ अचीव करने के लिए, अचीवमेंट करने के लिए अच्छा कोई प्रयास करना। ये नहीं कि बाई हुक और बाई क्रुक, वो अलग होता है, उसमें गलत प्रयास, सही प्रयास, सारे प्रयास आ जाते हैं। इसमें हर संभव प्रयास करना लेकिन सही से करना, उसको बोलते हैं बेंड ओवर बैकवर्ड्स। मतलब कि बेंड मतलब झुकाना, मतलब खुद को पूरा पूरा किसी चीज़ के लिए समर्पित कर देना, झुका देना, मतलब हाँ पूरे एफर्ट लगा देना, उसको हम लोग बोलेंगे bend over backwards. Bend over backward, bend over backwards मतलब होता है हर संभव प्रयास करना। ओके, नेक्स्ट वर्ड है हम लोगों का beside the mark. Beside the mark मतलब होता है इररेलेवेंट। इररेलेवेंट मतलब होता है असंगत होना, मतलब उस टॉपिक में जि-, जो टॉपिक चल रहा है उससे अलग होना। जैसे कि मान लो यहाँ पे, अ, vocabulary हम लोग पढ़ रहे हैं तो जो मैथ का क्वेश्चन होगा वो बिसाइड द मार्क होगा। जैसे कि कोई इंट्रोडक्शन पूछ रहा है और उससे कहीं और की बातें करने लगना, वो बिसाइड द मार्क है। जैसे कि ये जो English है उसमें संस्कृत पूछने लगना, ये क्या है, बिसाइड द मार्क है। तो जो रेलेवेंट नहीं है उसको बोलेंगे beside the mark. Next word है हम लोग का बेस्ट ऑफ बोथ वर्ड्स, मतलब कि ऑल द एडवांटेज, मतलब कि दोनों हाथों में लड्डू होना। दोनों हाथों में लड्डू होने मतलब क्या होता है, हर प्रकार से लाभ होना, मतलब best of both word. Both मतलब इसे हम लोग समझ सकते हैं ऐसे, बोथ, बोथ मतलब कि दोनों वर्ड्स, मतलब दोनों हाथ, अब अपने हाथों को वर्ड समझ लो कि ये वर्ड्स हैं, दोनों हाथ में लड्डू होना बेस्ट, मतलब दोनों हाथों में एकदम बेस्ट है, बहुत लड्डू है, मतलब बहुत चारों तरफ जो भी है सब अच्छा ही अच्छा है, तो उसको बोलेंगे बेस्ट ऑफ बोथ वर्ड्स, मतलब, अ, ऑल द एडवांटेज, मतलब हर तरीके से सिर्फ लाभ ही लाभ, उसको बोलेंगे best of both worlds. Next word है best thing since sliced bread, मतलब कि most useful invention in a long time, मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा या उपयोगी होना। अब इसमें सोचो, जैसे बेस्ट थिंग मतलब बहुत ही अच्छी थिंग है सिंस स्लाइस्ड ब्रेड, मतलब कि ये कोई चीज़ बहुत काफ़ी टाइम बाद बहुत ज़्यादा यूजफुल इन्वेंट हुई है बहुत टाइम बाद, उसको बोलेंगे हम लोग best thing since slice bread, मतलब बहुत ही अच्छी और उपयोगी है। जैसे कि, अ, ए आई तो ऐसी है कि उसके बहुत सारे यूज़फुल भी हैं अगर उसको कोई यूज करे, नहीं तो उसके नुकसान भी हैं, हार्मफुल भी है। बाकी जैसे इंटरनेट है वो भी इसी तरीके से अगर उसको पढ़ाई के लिए यूज करेंगे तो best thing since slice bread है, क्योंकि बहुत सारे हम लोग जो वर्क है वो इंटरनेट से कर सकते हैं। कैसे हो गई best thing since sliced bread. Okay, next word है हम लोगों का between the devil and the deep sea, मतलब कि, अ, Between two great difficulties, mean आगे कुआँ पीछे खाई। आगे कुआँ पीछे खाई किसे बोलते हैं? मतलब कि दोनों तरफ प्रॉब्लम्स होना। तो इसको हम लोग समझते हैं जैसे बिटवीन मतलब बीच में, द डेविल एक तरफ डेविल है और दूसरी तरफ द डीप सी, दूसरी तरफ एक गहरा एकदम सी समुंदर है। तो उसी तरीके की सिचुएशन है कि चारों तरफ प्रॉब्लम्स, जब चारों तरफ प्रॉब्लम्स होती हैं तो उसको बोलते हैं between the devil and the deep sea. तो आज हम लोगों ने ट्वेंटी वर्ड सीखे हैं, तो इनको हम लोग एक बार फटाफट रिवीजन कर लेते हैं ताकि रिकैप करने से जो माइंड में है वो हम लोग को कितनी चीज़ें हमारे माइंड में स्टेबल हुई वो भी याद रहेगा। और साथ ही क्या होता है कि अगर हम लोग एक बार वही चीज़ दोबारा देख लेते हैं तो माइंड में ज़्यादा बनी रहती है। तो हम लोग एक इसको एक बार फटाफट देखते हैं और आंसर देखने से पहले आप लोगों को बताना है, ओके? हाँ, तो पहला वर्ड हम लोगों ने देखा था be worlds apart. Be worlds apart मतलब क्या था? याद करो, याद करो क्या था उसमें था? बी वेरी डिफरेंट, मतलब वर्ड से भी एकदम अपार्ट होना। हाँ, मतलब कि एकदम क्या होना, अलग होना, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड हम लोग का बियर डाउन। बियर डाउन में क्या था? टू मूव क्विकली, मतलब कोई गुस्से से किसी की तरफ आना उसको बोलते हैं, तेजी से बढ़ना, उसको था bear down. Very good. Next word हम लोग का बियर इन माइंड, मतलब माइंड में, माइंड से कोई रिलेटेड था, हाँ, मतलब कि रिमेम्बर करना, मतलब कि ध्यान से। नेक्स्ट वर्ड था हम लोग का बियर द ब्रंट ऑफ, मतलब कि ब्रंट मतलब सामने से ही, तो क्या था? बियर द मैक्सिमम फ्यूरी, जो सबसे आगे है, जिसको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, सबसे ज़्यादा तकलीफ झेलनी पड़ेगी, उससे बोल रहा था हम लोगों ने bear the brunt of. Next word हम लोगों का था bear the palm. Bear the palm तो मतलब क्या था? मतलब विन, मतलब एकदम जीत जाना, उसको बोलते हैं bear the palm. Next word हम लोगों का है bear up with. Bear up with मतलब क्या था? हाँ, मतलब कि इंड्योर करना, सहना, बर्दाश्त करना, उसको बोला था हम लोगों ने bear up with. Next word हम लोगों का है बियर विद। बियर विद में क्या था? हैव पेशेंस विद, मतलब किसी के साथ मतलब कि पेशेंस रखना, धैर्य रखना। नेक्स्ट वर्ड हम लोगों का था बीट अराउंड द बुश, मतलब कि क्या था? क्या था? घुमा फिरा के बातें करना, हाँ वही avoiding the main topic. Next word हम लोगों का था बीट वंस ब्रेन आउट, अपना ब्रेन पूरा आउट कर लेना, उसमें क्या बोला था कि पूरा मैक्सिमम एफर्ट लगा देना, मतलब भरकस प्रयास करना। नेक्स्ट वर्ड हम लोगों का था बेड ऑफ रोजेस, मतलब कि रोजेस का ब्रेड बहुत अच्छी फ्रेग्रेंस आ रही है, मतलब एकदम प्लीजेंट सिचुएशन होना। नेक्स्ट वर्ड हम लोगों का था निप्ड इन द बड, मतलब कि क्या, बड को क्या कर देना, स्टार्टिंग में ही निप कर देना, मतलब कि कट कर देना, मतलब शुरुआती समय में ही कुचल देना। नेक्स्ट वर्ड हम लोगों का है बैगर डिस्क्रिप्शन। बैगर डिस्क्रिप्शन मतलब क्या था? क्या था? हाँ, मतलब कि जिसको डिस्क्राइब नहीं किया जा सकता है, मतलब जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट वर्ड हम लोगों का behind one's back. Behind one's back मतलब क्या था? मतलब अपने बैक के पीछे, मतलब कि पीठ पीछे कोई काम होना।
नेक्स्ट वर्ड हम लोगों का है बिहाइंड इन द सीन, मतलब कि ये तो सबको पता है, बिहाइंड इन द सीन मतलब क्या है, अननोन टू एवरीवन, जो किसी को पता नहीं है, जिसको गुप्त रूप से करते हैं। नेक्स्ट वर्ड हम लोगों का है bell the cat. Bell the cat में क्या था, वो स्टोरी जो थी, हाँ मतलब डू द इम्पॉसिबल टास्क, मतलब असंभव कार्य करना। नेक्स्ट वर्ड हम लोगों का था bend over backward. Bend over backwards मतलब क्या था, मतलब आ, सारे एफर्ट्स लगा देना अपने अचीव करने के लिए, मतलब अच्छी तरीके से कोई एफर्ट्स लगा देना। नेक्स्ट वर्ड है हम लोगों का beside the mark. Beside the mark मतलब इरेलीवेंट, मतलब कि जो बात हो रही है उसे अलग है, उसको मतलब असंगत होना, उसको बोलते हैं beside the mark. Next word हम लोगों का है बेस्ट ऑफ बोथ वर्ड्स। इसमें क्या था, बोथ वर्ड, बोथ वर्ड मतलब वर्ड क्या हाथों को बताया था, मतलब दोनों हाथों में लड्डू होना, मतलब चारों तरफ सब अच्छा ही अच्छा होना, all the advantage. Next word हम लोगों का था best thing since sliced bread, मतलब कि क्या, मोस्ट यूजफुल इनोवेशन, मतलब कि most useful innovation in a long time, मतलब बहुत लॉन्ग टाइम बाद एक बहुत ही अच्छी इन्वेंशन होना, इनोवेशन होना। ओके, नेक्स्ट वर्ड और लास्ट वर्ड हम लोगों का क्या था, between the devil and the deep sea. तो मतलब डेविल एक तरफ है, एक तरफ डीप सी है, मतलब कि क्या है, मतलब आगे कुआँ पीछे खाई, मतलब दोनों तरफ सिचुएशन खराब होना, ग्रेट डिफिकल्टीज होना। ठीक है, तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई, आप लोगों ने यहाँ तक देखी तो मतलब पसंद ही आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए, थोड़ा शेयर करिए, लाइक करिए। इससे क्या होता है कि थोड़ी रीच बढ़ती है वीडियोज़ की, चैनल की। और साथ ही अगर आप लोगों को ये वीडियो की नोटिफाई नोटिफिकेशन चाहिए तो इसको साथ ही सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.